अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel life with Shazia. आज की वीडियो में मैं आपसे चना चाट की रेसिपी शेयर करूंगी, dahi wali chana chat की रेसिपी। और हर कोई डिफरेंट तरीके से बनाता है, बहुत इजी रेसिपी है। मैं किस तरीके से बनाती हूँ मैं आपसे शेयर करूंगी। उसके लिए हम सबसे पहले ये Dahi ले लेंगे। ये Dahi है। सबसे पहले हम Dahi को, ये खट्टा Dahi है, मैं इसको मीठा करने के लिए वाइट शुगर का यूज़ करूँगी। ये आप लोग ऑप्शनल है, अगर आप लोग ना चाहें तो आप लोग बेशक शुगर ऐड ना करें। बाद में इसमें डाल दूंगी हाफ टी स्पून सॉल्ट, मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ। हाफ टी स्पून या आप जितना स्पाइस आपको पसंद है चाट मसाला। ने बहुत अच्छे तरीके से फेंट लेना है आपने, ताकि ये जो इसके अंदर शुगर और ये सब चीज़ें हैं ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब ये देखिए बहुत अच्छे से फेंट के ना ये आपने इसका क्रीमी सा टेक्सचर बना लेना ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रह जाए और ये बहुत अच्छा सा क्रीमी सा टेक्सचर बन जाए। अब ये हमारी जो Dahi है वो हो गई है रेडी। अब ये हैं चने मेरे पास ऑलमोस्ट 2 कप होंगे। अब हमने इसमें आप लोग बॉयल आलू लेकर और उसको आपने बारीक बारीक सा काट लेना है। टमाटर ये भी आपने बारीक बारीक चॉप कर लेना है। प्याज ये भी आप बारीक बारीक चॉप कर लें। अब हम इसमें धनिया ऐड करेंगे। ये अब हम इसमें जो है वो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, ये आप अपने स्पाइस के लिहाज से डाल सकते हैं। को बहुत अच्छे तरीके से अब ये जो इन सब को हम बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हमने जो Dahi वाला मिक्सचर बनाया हुआ था अब वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। और लास्ट में आप इस पे हल्का सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छी लगी होगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा आपकी चना चाट dahi वाली कैसी बनी। इंशाल्लाह मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू कंटेंट के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।